स्रम्माननी धर्म प्रिमी सज्जिनों, शर्द्धा मुर्ती देवियों कई बार आप लोगोंने संत महातमाओं से, भक्त सज्जनों से, धार्मिकों से यह सुना होगा जिग्यास मुमुक्च साधकों को गुरु के पास जाना चाहिए, गुरु के साथ रहना चाहिए क्यों तो कहते हैं कि गुरु छिश्यों को, साधकों को भगवान से मिलने का रास्ता बताता है और जब भगवान मिल जाता है, तो मनुष्य का जीवन कृतार्थ हो जाता है यह मानव जीवन, भगवान का भजन करने के लिए और भगवान को पाने के लिए मिला हुआ है सब कुछ मिला और भगवान नहीं मिला तो जीवन सफल नहीं होता है भगवान मिल जाए, तो जीवन सफल हो जाए तो भगवान कैसे मिलेगा? इतले कहते हैं कि गुरु के पास जाना चाहिए गुरु शिश्यों को भगवान से मिलने का, भगवान को पाने का रास्ता और तरीका बताता है इत बात में सचाई होगी लेकिन पूरी सचाई नहीं है पूरी सचाई यहा है जो सच्चे गुरु होते हैं पूर्ण गुरु वे अपने सच्च को भगवान को पाने का रास्ता नहीं किन्तु भगवान बनने का रास्ता बताता है आपको भगवान पाना नहीं है भगवान बनना है भगवान होना है पाएंगे तो भगवान फिर बिछूड जाएगा इस्थाई कब तक रहेगा अब और आप सोयम भगवान हो गए तब भिछुडने की बात ही नहीं है आपको सोयम भगवान होना होगा तभी दुखों की पूरी निवृत्ति होगी तभी जीवर में पूर्ण किरतार्थता आएगी तभी मांसिक संताप और पीड़ा से आप बच पाएंगे और कोई रास्ता नहीं है लोग कर सकते हैं देखो ये लोग खुद भगवान बनना चाहते हैं चाहे जिसको हो दुख निवरते तो भगवान बनना ही पड़ेगा लेकिन भगवान है कौन भगवान कहते किशे हैं ये समझना होगा भगवान शब्द सुनते ही हमारे दिमाग में एक ऐसी अलोकिक सत्ता की कलपना खड़ी हो जाती है एक नक्सा बन जाता है इधर आजा आज़ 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 सुनते आए हैं और पढ़ते भी आए हैं लेकिन यह कलपना केवल कलपना मातर ही है दुनिया तो सदा से है कब नहीं थी दुनिया और कब नहीं रहेगी जो मैटर है दरब्य है वह नित्य है और नित्य दरब्यों में उनकी नित्य अपने गुन-धर्म है वो सुभाव शिद्ध है उनके अपने जो गुन-धर्म है उनकी अपनी जो गती है उनहीं गती और गुन-धर्मों से पर्वानों में प्रफपर्प संयोग-बियोग मिलना भिछुडना होता रहता है और उन्हीं परमानों के मिलने बिछोडने संयोग वियोग से चीजें बनती बिगडती रहती है तो मूल दर्व्य तो नित्य है जो हम देखते हैं नाना रुपात्मक पदार इनका बनना बिगडना होता है हवा कब नहीं थी पानी कब नहीं था आग कब नहीं थी मिट्टी कब नहीं थी और इस चेतन जीव कब नहीं थे नहीं थे तो कहां से आ गए कुछ होने से ही कुछ होता है शुन्य से तो कुछ पैदा होता नहीं है अब ये भी है जो मूल दर्व्य है मूल पदार्त वे दिखाई नहीं पड़ते जो सत्य है वो दिखाई नहीं पड़ता जो दिखाई पड़ता है वो सत्य नहीं जूट होता है जूट का मतलब जो आज है और कल न रहे जिसका रूप सतत परिवर्टित होता रहे एक जूट वो होता है जिसका तिनों काल में अस्तित्व ही नहीं होता जैसे खरगोस की सिंग कभी नहीं होते हैं आकाश के फूल बंध्या के पुत्र क्योंकि ये कभी होते ही नहीं है एक जुट ऐ है अदूसरा जुट क्या है जो अभी तो है येकिन कुछ दिन पहले नहीं था कुछ दिन पश्यात नहीं रहेगा जैसे यहाँ जितने लोग बैठे हुए है इन में से किशी का भी शरीर सौ साल के पहले नहीं था किशी का भी शरीर नहीं था बैठे हुए लोगों में से सौ साल के पहले और सौ साल के बाद इन में से किशी का शरीर रहेगा नहीं बदल जाएगा जैसे ये आसरम तीस साल पहले ये आसरम कहा था और एक समय ऐसा आएगा जिस आसरम का नामो निशान मिट जाएगा पक्का है लगेगा कि कहा जा रहे है तो ये तो सराब दिया जा रहा है आसरम को सराब को देने की बात नहीं है हकीकत है ऐसा समय आएगा कि आस्रम का नामों निशान नहीं रहेगा कुछ दिन के लिए है और इसी में हमारा बेवहार होता है लेकिन जिन तत्तों से इस आस्रम का निर्मान हुआ है जिन तत्तों से हम लोगों के शरीर का निर्मान हुआ है क्या वे तत्व भी मिठ जाएंगे वे तो पहले भी थे आज हैं और आगे रहेंगे जो सत्य है वो दिखाई नहीं पड़ता जैसे सत्य क्या है? चेतन जीव देखोगे कैसे उसको वे तो देखने वाला है चेतन जीव की उपस्थिती अनुटहरी हमें शरीर के माध्यम से खुती है, उसका बौदह educating निराधार आधार ले जाने सदूर कवीर ने कहा है जो निराधार शेतन है उसको शरीर के आधार से ही हम जानते हैं बिना आधार के शरीर बिना शरीर के शेतन का बध नहीं होगा मैं अजर अमर अविनाशी आतमा हूँ शुद्ध बुद्ध हूँ अज़ हम कब कहते हैं शरीर है तब कहते हैं बिना शरीर के कोई कह सकता है आव सकता भी क्या है तो जो निराधार है उसका बोध उसका ग्यान हमें आधार से होता है चेतन सत्य है और दिखाई नहीं पड़ता परमानू सत्य है यह मकान कैसे बना हुआ है परमानू की धेर से लेकिन परमानू क्या कभी कोई देख सका है आज तक कैसे देखो गुसको लेकिन वही सत्य अंति में काई परमानू का अर्थ वह है वह अंति में काई जिसका विभाजन न किया जा सका जो अविभाज्य हो बग्यानी के कहते हैं कि आज परमानु को भी तोड़ा जा सका परमानु को भी तोड़ दिया गया है तिक हम उसे परमानु उसे कहते हैं जिसका विभाजन न हो सके विभाजन करते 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 ऐची सिती आजाए जहां विभाजन संभव ना हो उसे देखोगे कैसे लेकिन वही मूल है वही एकाई है अब ये कब नहीं थे सब समय थे तो दुनिया तो सब समय रही है आज है आगे रहेगी मैटर को पदार्थों को न समझने के कारण तत्तों के जो गुंधर्म है प्रकिर्टी के जी कारणकार्य बेवस्था है उसको न समझने के कारण हम स्रिष्टी की कलपना कर लेते हैं और साथ साथ स्रिष्टी बनाने वाले की भी कलपना कर लेते हैं और कहते हैं मुई भगवान है ऐसा भगवान नहीं है भगवान के हाँ अर्थ है किर्टार्थात्मा ऐसी अवस्था में पहुँच जाना इस जीवन में रहते रहते जहां कोई दुख ना हो कोई संताप ना हो वही अवस्था भगवान की अवस्था है भगवान की परिभासा दी गई है भग्न कर दिया है वान जिसने उसे कहते हैं भगवान भग्न कहते हैं तोड़ देने को नष्ट कर देने को मिटा देने को वान कहते हैं बंधन को जिसने अपने बंधनों को मिटा दिया तोड़ दिया जो निर्बंध हो गया जिसके मन में किसी परकार का कोई बंधन नहीं रह गया पून निर्बंद दसा जिसको आ गई उते ही भगवान कहा जाता है इसलिए बुद्ध को भगवान कहते हैं महावीर को भगवान कहते हैं राम और कृष्ण के नाम में तो भगवान सब्द का प्रयोग बहुत बाद में हुआ है, बुद्ध के महावीर के बाद, पहले राम को भगवान थोड़े कहा जाता था, आप पूरी बाल मिकी रमान पढ़ करके देख लें, कहीं भी महाराज राम के लिए भगवान सब्द का लेकिन राम के लिए नहीं, बहुत बाद में प्रयोग हुआ है, और मूल चर्चा, जहां रीग वेद में स्री कृष्ण की चर्चा है, वह कृष्ण के नाम में भगवान नहीं किन्तु, कृष्ण के नाम में जुड़ा हुए विथेशन असूर कृष्ण कहा गया है, रीग कृष्ण के नाम में असूर कैसे, असूर तो गलत है, लेकिन ये तो परिवासा बाद में बदल गई न, असूर, असूर कहते हैं प्रानवान को, बलवान को, असूर कहते हैं प्रान को, बल को, तो जो बलवान हो, प्रानवान हो, उसे असूर कहा जाता है, आज असूर का अर असुर सब्द का सम्मान जनक प्रयोग जादा हुआ है। बहुत कम हुआ है। तो रीग वेद में नाम में कहीं भगवान नहीं है। अलोकिक्ता नहीं है। असुर कृष्ण कहा गया है गायों का रक्षक, आदिवासियों का समर्थक, इंद्र का विरुधी। शांदोग उपनिसद में भी जहां स्री कृष्ण की चर्चा है वहां कोई भगवान सब्द नहीं है मुख्ष कृष्ण की चर्चा आती है तो पहले जो रिशी मुनी हुआ करते थे कृता अर्थात्मा त्याग बैराग्यवान उनको ही भगवान कहा जाता था और उसी अर्थ में कवीर सहेव ने भी भगवान सब्द का प्रियोक किया है और उनकी ही पुजा अराधना करने की बात उनकी सेवा करने की बात उपासना करने की बात उन्होंने कही है कर विचार विकार परिहरी तरण तारण सोय कहें ही कवीर भगवंत भजुनर दुतिया और नकोय जिन्होंने विचार करके विकारों का उनतह त्याग कर दिया जिनका जीवन निर्विकार हो गया निर्मल जीवन तरण हैं वे मुक्त हैं और तारण वे ही दुसरों को मुक्ति का मार्ग बताने वाले दुसरे के मुक्ति में सहायक हैं जो अपने बंधन को काट चुका है वही तो दुसरों को बंधन काटने को उपाई बताएगा जो सोयम बंधन में पड़ा हुआ है बंधनों में बंधा हुआ है वो बंधन ते छूटने को उपाई क्या बताएगा कैसे बताएगा इल्या साहब ने कहा कर सेवा निरबंध की पल में ले छुड़ाए बंधे को बंधा मिला छूटे कौन उपाय कर सेवा निर्बंध की पल में ले छुड़ा है। बंधे हुआ आदमी, दुसरे बंधा हुआ आदमी को बंधन से मुक्त कैसे करेगा। बंधन से मुक्त वही कर सकता है जो सुयम निर्बंध हो। अब बंधन क्या है? विकार मन की गंदगी, मन की मलिनताएं छुटे ये कैसे? विचार पुर्वक साधना करने से हट करने से काम नहीं वनेगा हट करके हम काया को कष्ट दे सकते हैं लेकिन हट करके विकारों का त्याग नहीं हो सकता है बिचार करना होगा और रोज निरक परक करने होगी रोज निरक परक करते हैं बिचार करते हैं जह अमुक दोश अमुक विकार मेरे मन में है तो उसे मुझे क्या मिला उतके आने पर मैं कैसे अपने आप में shouldn'tah पस्चा ताप, दुख पीड़ा का अनभाव होता है विचार किये और समध्दारी पुर्वक साधना करते गए एक-एक विकार एक-एक विकार छोड़ते गए छोड़ते छोड़ते सारे विकारों का त्याग कर दिये तो आप मुक्त हो गए और ऐसा जो मुक्त पुरुष है वही ताढ़न है वही दुसरों को तारने वाला मुक्ति का मार्ग बताने वालब आप करते हैं कहीं कभीर भगवान तभजुनार ऐ लोगों वही भगवान है उनका ही भजन करो भजन करना, सुमिरन करना सेवा करना, उपास्ना करना पुझा बंदगी करना वही भगवान है वह तुम्हें मुक्ति करमार्ग बताने वाले हैं दुतिया और न कोई ऐसे जो निर्विकार जीवन निर्मल जीवन जो संत हैं उनको छोड़ कर तुम्हें तारने वाला दुसरा भगवान और कोई नहीं मिलेगा कहां जाओगे कल्पना से रुप भले खड़ा कर लोगे जीवन को सोधना होगा और यही जीवन को सोधना ही वास्तविक भजन है और जिन्होंने पूरा अपने को शोध लिया बंधनों काट लिया वो भगवान हो गया इस अंदर हमें नानक साहिव के दो दोहे याद आते हैं कभी कहा होगा आप लोगों के बीच पुना दुहर आता हूँ है उन दोनों को नानक साहिव कहते हैं जे प्रानी ममता तजे लोभ मोह हंकार कह नानक सुनरे मना कह नारक आपंतरे औरन लेत उधार जे प्रानी ममता तजे लोभ मुह हंकार कह नानक आपंतरे औरन लेत उधार सुख दुख जीव परसे नहीं लोभ मुह अभिमान कह नानक सुनरे मना सो मूरत भगवान भगवान कौन नाना साहब बताते हैं जिन्हों ने अपने मन से ममता का त्याक कर दिया किसी के लिए जिनके मन में ममता नहीं रह गई अपनत्त की भावना एक अपनत्त की भावना होती है सहज प्रेम ममता किसी एक के लिए हो उसे कहते हैं ममता और जो सब के लिए हो उसे कहते हैं समता सब हमारे हैं सब हमारे आत्मी हैं सब हमारे भावन्धू हैं पराया कौन है पर आज़ा कोई नहीं है सब के परती सहज इसने प्रेम की भावना हो सब के लिए मंगल कामना है तो समता है और किसी एक से अपने मन को बांध लिए उसके बिना मैं नहीं रह पाऊंगा वो दुर हट गया तो राद दिन उसी का भजन राद दिन उसी का चिंतन राद दिन उसी की शर्चा यह ममता और यही ममता हमें पीडित करती है यही ममता हमें बांधती है सहज प्रेम सब को दो पास में हैं बिवहार करें शेवा करें साथ साथ रहें चले जाए तो भूल जाए सदुर्ण स्रिविसाल सहब कहा करते थे चुकि वे तो ऐसे पूंचे हुए पुरुष्ट थे कृतार सात्मा अब ऐसे लोगों के पास अनेक लोग पूंचते ही रहते हैं अनेक प्रेमी आते थे एकदम भक्ती भाव से समर्पित सरद्धा भाव से भरे हुए लोग आते थे तब एक शरद्धा भाव से भरे हुए लोग आते थे तब एक शरद्धा भाव से कहा करते हैं समय समय से कि जो लोग मेरे सामने आते हैं पूजा करते हैं सम्मान देते हैं सरद्धा दिखाते हैं भक्ती करते हैं जब वो लोट चले जाते हैं तो मैंने सोता कि इनसे फिर मुलाकात दुबारा होगी मैं यह सोता नहीं उसको भुला देता हूँ मिल गए पुछ लिए चले गए भूल जाओ अब उसमें मन को बांध लिए हाई कितने बड़िहा लोग थे कितनी हमारी प्रसांता कर रहे थे कितने हमारे हमको इतने रुप्या पैसा चढ़ाए प्रसाथ चढ़ाए कितनी हमें आरती किये कितनी हमारी सेवा किये कितने अनकूल लोग थे जोड लिए ममता बना लिए अभोगो दुख कौन बचाएगा इसको अपने आपको तो किशी एक में मन बधा हुआ है वो ममता है कहीं मन बधा नहीं है सब हमारे हैं सब के लिए सहाज इसने करोणा कल्यान की भावना सहाज प्रेम वो समता है नाना साहब कहते है जिन्होंने ममता का त्याग कर दिया किसी के लिए ममता नहीं किसी से मन बन्धा हुआ नहीं है खुला हुआ मन लोब मोह हंकार लोब नहीं है मोह नहीं है अहंकार नहीं है लोब होता है पदार्थों का निर्जी पदार्थ है उनके परती लोब जमीन का लोग, रुपिय पैसे का लोग, पद का लोग, परतिष्ठा का लोग, सम्मान का लोग, मठ महंती का लोग, यह सब निर्जीव हैं लोब निर्जी पदार्थों का मोः शजी प्रानियों का मन की वृत्ती है मन की वही वृत्ती जब पदार्थों के प्रती लगी हुई है तो उसे लोब कहते हैं मन की वही वृत्ती वही चिपकाहट की भावना प्रानियों के प्रती है तो उसे मुह कहते है अब प्राणी मिल गए पदार्थ मिल गए इनसे अपने को जोड करके बड़ा मान लिये तो वही अहंकार हो गया किसी पदार्थ मिलते हैं जीवन में प्राणी भी मिलते हैं लेकिन वो अपने को जोड करके बड़ा नहीं माने सोचे कि हम सहज मनुष्य हैं मिल गए हैं पुरसास से प्रानी पदात अपने जीवन निर्वाह के लिए और सेवक लिए इनको उप्योग कर ले हमारा इनको क्या अधिकार है कहीं अधिकार नहीं गाठे उनसे जोड़ अपने को बड़ा नहीं माने अखकार कहाएगा जब हम प्रानी अप्दार्थों से अपने को जोड़ कर लेते हैं और मानते हुआ अधिक यह हमारे पास वह है मैं ऐसा हूँ मैं वैसा हूँ वहीं अखकार आता है और जहां अनकार आता है वहीं हमें चाटे खाने को मिलते हैं और कुछ थोड़े मिलता है तो ममता नहीं है लोब नहीं है मौ नहीं है अहंकार नहीं है कहनानक आपन तरे ऐसा मनुष स्यम इस वंतार सागर से पार हो जाता है औरन लेत उधार वो औरों का भी उधार करता है प्रेना दे करके समझा करके सही रास्ता बता करके उस साहिद दे करके और उनको कल्यान मारगे में लगा कर उनका भी उधार करते है सुख दुख जीव परसे नहीं लोब मौ अभिमान कहनानक सुनरे मन सो मूरत भगवान जिनके मन में सुख और दुख का इस परस नहीं होता लोब मौ अभिमान लोब नहीं है मौ नहीं है अभिमान नहीं है अब परस में यह होता है कौन ऐसा आदमी है जो सुख और दुख से बचा हो सुख पाने के लिए सब काम कर रहे हैं दुख से बचने के लिए काम कर रहे हैं तो सुख दुख से बचा कौन है? कोई नहीं बचा बाहरी दिर देखें तो, और यहां कहा गया है कि सुख दुख जीव परसे नहीं, मन में सुख दुख की परस ना हो, इतका अर्थ क्या है? सुख क्या है? मन के अनकुल वृत्ती, इस सुख है, परत्कुल वृत्ती यह दुख है, मन को अनकुल लगने वाले परानी मिल गए, पदार्थ मिल गए, खाने पिन एक चीज मिल गए, हम सुख हो गए, मन को अच्छे न लगने वाले चीजे मिल गए, अच्छे न लगने वाल से प्दार्थ औ प्रानी मिल गए, बबथ हम धुखी हो गए चैह अनुकुलता और प्रत्फिकुलता जीवन परियन आती जाती हुआ गिदे लेहुए से नियोग की यह जिवन परियांत बने रहें गगे। और इनकुल्ता प्रतिकुल्ता में एक भी मानतिम प्हुता हमारा हर्ची की अरुता है, तो इसका मतलब है कि हमारा मन बहुत कमजोर लो नहीं है। भी समझने की बात है। कि कोई भी काम हो सेवा का काम हो साधना का काम हो अनुकुलता में बढ़िया बनता है ज्ञानी से ज्ञानी पुर्ष को भी अनुकुलता प्री होती है लेकिन प्री होना अलग बात है मोही होना अलग बात है पास में रहने वाए लोग हैं अनुकुल हैं बहोजन नहीं मिले, तो नहीं तो सादना कैसे बनेगी बडिया, इवा कैसे बनेगी? तो काम अनकुलता में बनना है, फोड़ी कथनाई होती है. यदिन अनकुलता मिली, हर्षित हो गया हमारमान एक फूल करे कुपप हो गया. प्रत्कुलता मिली, एक दम शोकित हो गया, माथा पकड़ करके बैड़ गया, कच्चा मन अब यह सा क्यों होता है, क्योंकि जितना जादे हम सुखाध्यासिया होते हैं, भोग लोलूप होते हैं उतना जादा एक शिती आती है, अनकुलता का स्वागत, प्रत्कुलता का स्वागत, सहज सारिक सुख मिला, सुधा मिली उसको अपयोग कर ले, और सुधा मिली उसमें भी बिवहार कर ले कहीं बांढ़े ना, अपने मन को सभी सितियों से उपर उठा कर समता में जीना, यही इसी को गीता में योग कहा गया है, समत्व में ही योग उच्यते, अनकुलता प्रतिकुलता, सूख दुख, हानिलाब, मानअपमान में, मन में समता रहना, यही योग है आप लोगों को मालूम है सब बहुत लोग जानते होंगे हमारे शरीर का एक निशित तापमान होता है डाटर बताते हैं कि 98-5-6 डिग्री से फेरनहाइट जब यह तापमान गिर जाता है किसी कारण से तो शरीर असस्त हो जाता है तापमान जब बढ़ जाता है तो शरीर असस्त हो जाता है तापमान घटा तो शरीर असस्त तापमान बढ़ा तो शरीर असस्त कैसा भी ठंडी का महिना हो शित लहर चलती हो बरब पढ़ती हो तो बाहर का तापमान घट गया है तो आपके सरीर का तापमान भी घटेगा नहीं वही रहेगा 95 है कैसी भी भैंकर लू चल रही हो तापमान बहुत बढ़ गया है बाहर का तो आपके सरीर का तापमान बढ़ेगा नहीं वही रहेगा बाहर का टेमपरेचर घटने से सरी का टेंपरिचर घड़ गया बाहर की टेंपरिचर बढ़ने से सरी टेंपरिचर बढ़ गया इसके मतलब आपको शरीर बीमार है आप जी नहीं सकते कोई नहीं जी सकेगा स्वस्षरीर का तापमान ठंडी में गर्मी में सब में एक जैसा रहता है उसके लिए उचित खान पान आहार विहार सोना जागना काम साधानी की आवस्तक्ता है ऐसे ही हमें अपने मन के तापमान को एकरत बना कर रखना है किसी ने निंदा की किसी ने प्रसंसा की किसी ने भेड़ दिया किसी ने कुछ छिन लिया कभी हानी होगे कभी लाब हो गया सभी सिती में समता अनकुलता की प्रती मोह नहीं प्रत कुलता की प्रती बैर नहीं समता की सिती हो ये समता की सिती ही ग्यान का फल है यही साधना का फल है और समता जो अपने मन को सब समय समता में रख सकता है वही परमात्म लाव कर सकता है वही सच्ची शामति के अन्भूति कर सकता है कहते हैं कि एक महात्मा के पास एक साधक पहुँशा और कहा कि महराज अनेख संतों के पास में गया उनके पास रहा सेवा किया क्यों क्योंकि मैंने सुना था कि मानो जीवन का फल है भगवान को पाना भगवान को देखना भगवान के दर्शन करना तो भगवान के दर्शन करने के लिए अनेक महात्माओं के पास गया उन्हें निमदन कि आप मुझे भगवान के दर्शन करा दें तो महात्माओं ने का अभई हमने दर्षन नहीं किया तो तुम्हें कहां से करवाएंगे, भगवान दर्षन कहीं हुए नहीं, भटकते भटकते संतों के पास मैंने ये सुना, कि जब तिसरा नेत्र खुलता है, तब भगवान के दर्षन होते हैं, ये दुनों नेत्रों भगवान के दर्षन करूं, तो महात्मा ने कहा बेटा, तुम ठिक कहते हो, जब तक तिसरा नेत्र नहीं खुलेगा, तब तक तुम भगवान को देख नहीं पाओगे, लेकिन तिसरा नेत्र खुलने के लिए, अपने दोनों नेत्रों को बंद करना होगा, जब तक ये दोन लपेटा कई पर और आखों में बांँ पट्टी बांद लिया। और अंहाराज में ढिखो मैंने तो इंत्नी को बंद कर लिया। और बता 3 त्नेट के फुलेगा। तो महात्मा ने कहा बेटा मैं ये बाहर के जो श्याम के नेत्र हैं इनको बंद करने के लिए नहीं कह रहा हूँ इन आखों थे तो तुम दुनिया के दिर्ष्टियों को देखते हो लेकिन इनके अड़ावा दो नेत्र आव रहे हैं वो क्यों है राग के नेत्र और द्वेश के नेत्र कहीं हम राग दिर्ष्टी से देखते हैं और द्वेश दिर्ष्टी से देखते हैं राग भी खतम देज भी खतम तब तिसरा नेतर खुलता है समता का नेतर विवेक का नेतर अब तब भगवान दरसन होता है दरसन होता क्या है वो आत्मा साख छातकार हो गया पता चल गया कि जित भगवान को में फोज रहा था पादा से वो तो के बाहर है वो तो मेरा अपना नापा ही है, मेरा सुरूप ही है, मुझसे अलग कहा है, समता जब आती है, विवेक का जब उधगाटन होता है, तब आत्मा साख छातकार होता है, आत्मानो भूती होती है, उसी को हम कह सकते है, भग्वानक दर्सन, इस्वाइक दर्सन, प्रमा साख छातकार, इस्वार साख छ सना हो, मन सुख का लोभी ना हो दुख का देशी ना हो सुख की सिती आएगी दुख की सिती आएगी लिके सुखी होना है या दुखी होना है यह अलग बात है सुखी या दुखी होना हमारे मन पर निर्फर करता है प्रसितियां हमें सुखी दुखी नहीं बना सकती है येकी प्रसिती में हम देखते हैं एक आदमी शान तबैठा है और एक आदमी उलचा हुआ है यदि प्रसिती से सुख दुख मिलता तो दोनों के मांतिक सिती एक जैसी होती लिए ऐसा कहां होता है एक उलचा हुआ है क्योंकि तमाम काम नाई थी मन में अनकुलता ने मिली उलच गया मन एक शान्त है ठीक है प्रसिती आ गई मैं बदल नहीं सकता लेकिन इस बरतमान प्रसिती में मुझे जो करना चाहिए हो तो मैं कर सकता हूँ ऐसा रख करको करने लग गया शान्त मन से दुख की सिती पैदा होगी कोई अपमान कर दिया कोई आदमी लोग कहते है न साहब दुखी कैसे न हो उन्होंने हमारे अमुक चीज को छिल लिया उन्होंने हमारा अपमान कर दिया उन्होंने हमें गाली दे दी उन्होंने हमें मार दिया पत्नी छोण कर चली गई सत्रू का संयोग ओगया दुखी कैसे ना हूँ इन्हें दुखी होना तो सभाविक बात है, सभाविक नहीं है ये दुख की स्थितियान अपमान होना हानी होना मार खा जाना गाली सुन लेना प्री का बियोग हो जाना ये दुख की सितियां है दुखी होना है या नहीं होना है ये हम पर निर्भर करता है चाहे तो दुखी हों चाहे दुखी ना हों जितना हम अपने आपको प्रानी और पदार्फों से प्रसितों जोडते हैं उतना सुखी दुखी होते हैं जितना नहीं जोडते हैं नूटर रखते हैं अपने आपको उतना हमारा मन शांत रहता है इसलिए गीता में कहा गया है दुख संयोग वियोगम योग शंगीतम यो किसे कहते हैं दुख के संयो कर देना दुख के संयोग करना नहीं कहा गया दुख के संयोग करना कभी संभाव है कि लोग हमें बुरा न कहें कभी संभाव है कि लोग हमारी बुराई न करें कभी संभाव है जीवान में रोग ना आए कभी संभाव है कि प्रीका बियोग ना हो कभी संभाव है कि अप्रीक स ना हो ये तो होगा इन हम कैसे रोख सकते हैं किसके प्रारवध हमें क्या से कब क्या घटना घटेगी क्या मालूम तो ना हम प्री के बियोग को रोख सकते हैं ना प्री के संयोग को रोख सकते हैं ना हानी को रोक सकते हैं, ना अपमान को रोक सकते हैं, यही है दुख का संयोग होना, अपमान मिला दुख का संयोग हुआ, लेकिन इस संयोग के भी योग कर दें, कि इससे अपने मन को न जोड़ें जब हम मन को जोड़ लेते हैं किसी प्रसिती से कोई कहीं से भी तब वहाँ दुख का अनभाव होता है अन्यसा दुख का अनभाव नहीं होता एक आदमी गाली दे रहा है हम सूर रहे हैं हमें पता नहीं किसे गाली दे रहा है तो काते हैं आदमी बिना मतलब गाली दे रहा है हम दुखी नहीं है थोड़े नहीं पता चला है अरी तो मुझे सुना कर दिया जा रहा है गाली बद दुखी होगे क्यों जोड लिए अपने आपको अभी तो जोडे नहीं थे, माने नहीं थे कि है मुझे गाली दी जा रही है, दुखी नहीं थे अब पता चलक ने मुझे गाली दी जा रही है मुझे सुना कर कहा जा रहा है, दुखी हो गए संयोग तो था, लेकिन दुखी नहीं थे जोड लिए दुखी हो गए इसका बियोग कर दो ठीक है उसका मन सदुरुस्री विसाज साहब कहा करते थे किसी ने कहा साहब अमुक आदमी अमुक भक्त या अमुक महातमा आपकी बुराई कर रहे थे आपको भला बुरा कह रहे थे तो सदुरुस्री विसाज साहब कहते थे ठीक है उसका जैसा उसका मन वैसा उसने कहा उसमें ये बुराई करने में उसका कोई लाफ रहा होगा उन्होंने मेरी बुराई की उसका मन प्रसन हो गया लाब हो गया और मेरी कोई हानी नहीं हुई बस काम बन गया कोई हमारी बुराई कर रहा है तो क्यों कर रहा है लाब मान कर कर रहा है कि इसी बुराई करूंगा तो मेरा लाब होगा मुझे सुख मिलेगा उन्हों हमारी बुराई कि उसका लाब हो गया और हमारा कोई घाटा नहीं कोई हमारी बुराई करेगा तो हमारे सरीर का मान से घड़ जागा का पाव भर और कोई हमारी प्रसंता कर दे तो ये किलो हमारा मान बढ़ जाएगा क्या हम तो जैसे ही तैसे रहेंगे ना लेकिन हम मान लेते हैं और जितना हम अपने को बड़ा मानते हैं, हम इतने अच्छे हैं, हम इतने, ऐसे साधू हम ऐसे बहरागे, हम ऐसे ग्यानी है हम ऐसे ऐसे हैं जितना मानते गए, मानते गए, उतना दुखी होते गए, होते गए होते गए, कोई रोके गए नहीं कुछ ना माने अपने कहीं न जोड़ें दुख कहां होगा कहते हैं कि सद्रु कबीर अपने सिच्ट के साथ कहीं जा रहे थे ऐसे साम का समय हो गया अंधैरा होने लगा आग जहान जाना थो वो दूर था तो कबीर था अपने अपने सिच्ट थे कहा कि देखो, अंधेरा हो रहा है, रास्ता ठीक आगे है नहीं, तो कहें, रुख जाना राच में अच्छा होगा, तो कहां रुखें, के चलो देखते हैं कहीं, थोड़ा आगे बढ़ें, तो गाउं के बाहर, एक बड़ा सा बाग था, उसमें राजा का एक बंगला बना हुआ था, कभी कभी राजा वहां आते थे, एक आत घंटा रुख लेते थे, राजा लोग कभी निकलते हैं, शेर करने को गुमने को, तो दगए बनवा लिये रहते हैं, तो राजा के एक बंगला बना हुआ था, एक चोकीदार उसकी रखवाली किया करता था, उसमें चोकीदार कहीं चला गया था कुछा गया से, कभीर ताभीट थाम ने कहा देखो, ये बाग है, गाओं के बाहर सूनता है, बंगला है, कोई दिखाई नहीं पड़ रहा है, ऐसा करो, कि एक कमरे में तुम चले जाओ, और एक कमरे में मैं चला जाता हूं, एक कमरे में तुम सो जाओ, येक त कुछ बनो के दगरबर हो जाएगा। दोनों चले गए। दस बज़े रात के समय चौकीदार आया। उसके लगा कि मानो यहां कोई रुका हुआ है। गया उस कमरे में जहां। कबिर साब कुछी से सोया हुआ था। उठाया। देखा। यहां कैसे सोय हो। कौन हो तुम। उस आकर रहना चाहिए बहिए बंगला में। सादूर जाओ कि पैक निचे सो। एक धक्का दिया विचार गिरते गिरते बशे। अब गाली भी दिया शौकीदार। चले गए और बाहर जाकर एक पैक निचे रह गए। और गए तो वहां जहां कबिर साहब सोय थे। वहां गए कुछ एबाबा कौन हो। कबिर साहब निन ठोली देखे। कुछ कहें नहीं साहब कबिर साहब उठे आंक मलतो अपना समाल लिए और चुब चब निकल गए बाहर। शुबह हुई दोनों को मुलाकात हुई तो सिच्छ ने का साहब रात में तो जोकीदार आया मुझे गाली भी दिया और धक्का भी दिया। साहब निका तुम कुछ बने होगे जरूर। निसाब में कुछ नहीं बना हूँ। साहब ने का अच्छा बताओ बात क्या हुई। कैसा भू आया मुझे जगाया। अब पुछा ए तुम कौन हो यहां क्यों सरह हो तो मैंने का देखो देख नहीं सरह कर दैखा मिला हुऊ। तुम कि साधु बन गए अपने साधु माल लिया बस गरवठ़ हो गया। तो जहां हम कुछ बने जहां आपने को कुछ माने बस वहीं धक्का खाना मिलता है वहीं चो दुख मिलता है कहीं जोडे ना अपने आपको तो दुख का संयोग तो हो सकता है लेकिन आपने दुखी होना है या नहीं होना है वह हमारे मन पनिरभर करता है जोड़ लिए, दुखी हो गए, नहीं जोड़े, दुखी नहीं हुए, उसका बियोग कर दो, अब मान कर रहा है किसी कोई, ठीक है समतले, ठीक है उसका मन है भई, मेरा क्या बिगड़ता है इसमें, जोड़े ना, उसका बियोग कर दे, मन से हटा दे, मन में लेना, किसी घटन को जब हम मन में ले ले लेते हैं बसा लेते हैं तब उससे आंदोली तो होते हैं अब मन में न बसाएं मन में न ले तो आंदोलन का प्रफन ही नहीं होता है सुख दुख जी पर से नहीं नानक साहब कहते हैं ऐसा अपने मन को समता में बनाएं ज्ञान का फल क्या है इस समता सभी सितियों में स्थम लोभ मोह अभिमान मैं दिखा कि लोभ ना हूँ आदमी के पाथ लोभ हो जाता है चीजें बढ़ती गई बढ़ती गई बत लोभ की वृत्ति आती गई संगरा की वृत्ति आती गई लोभ में और कैसे बढ़े और कैसे बढ़े धन का लोभ पद का लोभ, प्रतिष्ठा का लोभ गुर्वाई का महंती का लोभ कहीं लोभ आएगा तो बिना पाप हुए बचेगा नहीं सदुर कवीर कहते हैं लोब में परकर आदमी जनव को खो दिया ये लोब रुपी पाप ने पुन्य को खा गया लोभी तो पाप का बाप कहा गया है लोभी आदमी कौन सा पाप नहीं कर सकता है उसकी लिए रुपिया ही भगवान है रुपिया ही गूरु है, रुपिया ही माता पीता है, बाकि सब गौन है, और लोभी आदमी साधना क्या करेगा, लोभी आदमी सेवा भी क्या करेगा, जिसके चित में हर समय हाई पैसा, हाई पैसा, हाई पैसा, पैसा पैसा नाच रहा है, वो कौन सा अनर्थ नहीं कर सकता है, लोब से बचें लोब ही करना है न तो वृत्ति को थोड़ा मोड दें लोब करना है तो ज्ञान का लोब करें सद्गुनों का लोब करें कि कैसे जीवन में अधिक से अधिक ज्ञान बढ़े कैसे अधिक से जीवन में सद्गुनों का आचरन हो वृत्ति वही है मन की लोब में बटोरने की वृत्ति है पाने की बढ़ाने की तो आप ग्यान बढ़ाने की वृत्ति बनाए सदुनों बढ़ाने की वृत्ति बनाए तो ये लोब की वृत्ति कल्यान में सहाजा को जाएगा इतली साहब ने बीजक में कहा है जिस संद्रिपात से दुनिया के लोग रोगी बन बन करके मारे जा रहे हैं मर मर करके जा रहे हैं उनहीं का उप्योग करके साधु सुर्धी प्राप्त कर देते हैं हमारी शरीर में कप पित बात ये तिन नाडियां है किसी सरीर में कभ की प्रधानता है किसी सरीर में लोब की बात की किसी में पित की लेकिन है तीनों के तीनों का जब संतुलन रहता है एक बिछे संतुलन तो हमारा सरी सस्थ रहता है और काते तीनों जब समावस्था मागे संनी पात रोग हो जाता है फिर आदमी कुछ का कुछ बगता है उसका बचना मुश्किल हो जाता है यह तो सरीर की बात है ऐसे मन में हैं काम क्रोध लोग काम बात कफ लोग अभारा क्रोध पित निच्छाती जारा पृति करेव जो तीने भाई उबजय संदिपाद दुगदाई यह गोसामी जी मानस में कहा है काम क्रोध लोग सरीर में कफ पित बात यह तीन और मन में काम क्रोध लोग यह काम क्रोध लोग यह तीनों को ही तो नरक का द्वार कहा गया है आदमी के पतन का आदमी के बंधन का आवागवन का कारण क्या है यह काम क्रोध लोग पूरी दुनिया के लोग एक कामक्रोज लोग के गुलाम बने हुए हैं और इनमें पढ़ करके ही मारे जा रहे हैं सदुरु कबिर करते हैं इनहीं से ही साधु, सिद्धि प्राप्त कर लेते हैं कल्यान प्राप्त कर लेते हैं कैसे जो कामक्रोज लोग तो नरक का रास्ता है बंधन का रास्ता है दुख का रास्ता है इसे सिद्धी कैसे मिलेगी मार्ग बदल करके मार्ग अंतरी करन करके काम काम क्या है? चिपकाहट की भावना बिजाट घट के प्रति आकर्शन युवक का यूती के प्रति यूति का यूवक के प्रति, का सकते हैं, इस्तिरी का पुरुष के प्रति, पुरुष के प्रति, पुरुष के प्रति, पुरुष के प्रति, जो आकरशन है, चिपकाहट की भावना है, यही काम है, काम की वातना जब आती है मन में तो क्या होता है, यूवक चाहता है, यूति के प्रति आकर्षन नहीं संद गुरुजने के प्रति आकर्षन जितना हमारा मन का नुराग संद गुरुजनों के प्रति होगा उतना हमारा जीवन उपर उठेगा तो साधु साधक काम को बदल देते हैं भक्ति में क्रोध क्रोध में होता है कि सामने वाले का कैसे अधिक तद सामने वाले को कैसे अधिक से अधिक दुख पहुंचाऊं, चोट पहुंचाऊं, पीड़ा दूँँ, क्रोवे सदे मिटाने के नुक्सान करने की भावना होती है, लेकिन जो भक्ति प्रधान है, शाधक है उसका कोई बाहर कोई बैरी है ही नहीं, उसका बैरी कौन हैं, उसके अपने मन के विकार तो साधक बाहर किसी पर क्रोध नहीं करता क्रोध करता है अपने दोसों पर गलतियों पर विकारों पर इसे प्रोध बदल देते हैं बैराग्य में क्रोध बैराग्य में बदल गया अब बाहर कोई दुस्मन नहीं रह गया दुस्मन है अपने मन के विकार उनको मिटाना है बैराग हो गया लोभ में और बटोरूं और बटोरूं और बटोरूं कैसे अधिक अधिक बढ़े जो कुछ मिला बटोरते गए बटोरते गए बटोरते गए सादक इस लोग बदल देते हैं ज्यान में कि अधिक तधिक ज्ञान का अर्जन करूं, अधिक तधिक शांति का अर्जन करूं, अधिक तधिक सद्गुनों का आत्रन करूं, तो काम बदल गया भक्ति में, प्रोद बदल गया वैराग्य में, और लोग बदल गया ज्ञान में, बत कल्यान हो गया, वृत्ति वही है, पुरा जीवन निर्मल ज्ञान भक्ति बाराक की त्रिवेनी में निमजन करके कृतार्स जीवन्द नाना सायब करते हैं कह नाना सुनरे मना सु मूरत भगवान ऐसा जो व्यक्ति प्रतक्ष भगवान है उनको छोड़ कर तुम्हें भगवान और कहा मिलेगा कहीं खोदने जाओ नहीं मिलेगा और कोई भी व्यक्ति बिवेक विचार पुर्वक साधना करके इस इसिती को करके ब्यक्ति जीवन सुधार करके इस दसा को प्राप्त कर सकता है मानो मात्र की जो मौलिक्ता है उसमें कहीं कोई अंतर नहीं है जीवन मुक्ति की दसा में इस्थित विराजमान जो संत है उसकी जो मौलिक्ता है और भयंकर विश्यवासना में लिप्टा हुआ जो कामी ब्य तो जीवन के बेवहार में यदि संद गुरुजन ये समझते कि लोग बदल नहीं सकते तो उदेश क्यों करते वह उन्हें आशा है कि लोग बदल सकते बदलते ही हैं अनेक ऐसे लोग हैं संदों की संगत पा करके अपने जीवन में पूरा का पूरा परिवर्थन कर लिए और परिवर्थन ही नहीं कर लिए कि रतार्थ हो गए तो सुरू कित अपनी बात मैंने कि गुरु शिष्य को भगवान पाने का रास्ता नहीं बताता है सच्चा गुरु शिष्य को भगवान होने का रास्ता बताता है आपको भगवान पाना नहीं भगवान होना है हो गए तो सदा के लिए हो गए फिर उसमें बिगड़ना नहीं होगा मिल गए तो छुट जाएगा उसके लिए रास्ता क्या है सदुर कविर कहते हैं विचार करके विकारों का परत्याक कर दो निर्विकार जीवन निर्मल जीवन निर्दोष जीवन बस तुम भगवान होगे अपना तरोगे औरों को भी तरने का रास्ता बताओगे नाना साहब कहते हैं जिसके मन में ममता नहीं है अहंकार नहीं है लोभमो नहीं है जिसका मन समता में स्थीत है वो प्रतक्च जीवित भगवान है और ऐसे भगवान की सेवा करके हम भी दुख मुक्त होता है तो सदुर कबीर कहते हैं संत महंतों सुमरोसोई जो कालफास से बाचा हुई तेश साहब के लागों साथ हो दूई दुख मेटिक हो हुसनाथ वो साहब कौन ऐसा जो कृतार्थ आत्मों वही साहब है उनकी संगत में लग करके दुई दुख राग और वेश का दुख जनम और मरन का दुख इसको मिटा करके हम कृतार्थ हो सकते हैं जो कृतार्थ हो गया वो भगवान हो गया इसलिए भगवान पाने के लिए भटके न किन्तु भगवान होने के लिए साधना करें और विचार ग्यान भक्तिक पदपर चल करके हम अपनी जीवन की दिस्वामी स्चित कर सकते हैं अपनी वानी को यहीं पर आप विराम अभी हम लोग परमश्रद्धे श्री साहिब जी के